हेलो दोस्तों, मैं हूँ Sangita. Welcome to my kitchen cook with Sangita. आज हम बनाएँगे हेल्दी नारियल के लड्डू, जिसमें हम चीनी और घी का यूज़ नहीं करेंगे बिल्कुल भी। नारियल के लड्डू और बर्फ़ी तो हम सबने बहुत खाई होगी और बनाई भी होगी, पर आज हम बना रहे हैं बिल्कुल डिफरेंट तरीके नारियल के लड्डू, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इन्हें बनाना बहुत ही इजी है, आप इजीली इन्हें बना सकते हैं। ये है स्टफिंग वाले नारियल के लड्डू। शायद हमने पहले कभी स्टफिंग वाले नारियल के लड्डू नहीं खाए होंगे, पर आज हम बना रहे हैं स्टफिंग वाले नारियल के लड्डू, जो बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत जल्दी बन जाते हैं। इसमें हमने ना तो घी का यूज़ किया है, ना ही हमने चीनी का यूज़ किया है। ये एकदम हेल्दी लड्डू है, इसे कोई भी खा सकता है और ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टफिंग वाले लड्डू बनाना शुरू करते हैं, देखते हैं क्या-क्या सामान चाहिए इनके लिए। एक कप सूखा नारियल पाउडर जो मार्केट में इजीली मिल जाता है, एक कप गुड़ ग्रेट किया हुआ, थोड़े से काजू बादाम, आधा चम्मच इलायची पाउडर, आधा कप दूध, दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे नारियल पाउडर, सारा नारियल पाउडर डाल देंगे। अब इसको हम कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे तीन से चार मिनट तक। गैस को हमें स्लो रखना है, तो इसको कंटिन्यू चलाते हुए भुनें, नहीं तो हमारा नारियल नीचे लगना शुरू हो जाएगा। नारियल बहुत जल्दी लग जाता है, तो इसलिए इसको कंटिन्यू चलाते हुए भुनेंगे तीन से चार मिनट तक। इसका हमें कलर चेंज नहीं करना है, गैस को स्लो रखें। नारियल को भूनते हुए हमें तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे गुड़। गुड़ को मैंने अच्छे से ग्रेट किया हुआ है, ये देखिए, जिससे कि ये बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगा। तो गुड़ को ग्रेट करके डालें तो जल्दी मेल्ट होता है, तो इसलिए गुड़ को ग्रेट करके डालें। अब इसको कंटिन्यू चलाते हुए हमें भूनना है, जिससे कि गुड़ अच्छे से नारियल में मिक्स हो जाए। तो इसे कंटिन्यू चलाते रहें जब तक कि ये मिक्स ना हो जाए। नारियल और गुड़ आपस में अच्छे से मिक्स हो गया है, ये देखिए। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा दूध, एक से डेढ़ टेबल स्पून तक दूध डालेंगे। तो थोड़ा सा दूध लेंगे, दूध हमें ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा ही डालना है।
दूध डाल के इसको अच्छे से मिक्स करें और दो तीन मिनट तक इसे और भूनेंगे। गैस को हमें स्लो ही रखना है। तो स्लो गैस पर इसको दो तीन मिनट तक भूनते हैं, कंटिन्यू चलाते हुए, क्योंकि गुड़ बहुत जल्दी जलता है तो इसलिए हमें इसे कंटिन्यू चलाते हुए ही भूनना है। हमें इसको गैस पर बिल्कुल भी ऐसे नहीं छोड़ना है, तो इसे कंटिन्यू चलाते रहें। ये देखिए हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है, ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, हमारे लड्डू एकदम अच्छे से बाइंड हो जाएंगे। इसको हम दो तीन मिनट तक भून के गैस को ऑफ कर देंगे और इसको हम ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, बस इतना ही ठंडा करना है कि हम लड्डू बाइंड कर सकें। तो ये अब हमारा भुन चुका है, अब गैस ऑफ कर देते हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम ड्राई फ्रूट्स को भुनेंगे। हमने इसमें घी नहीं डाला है, बिना घी के भून रहे हैं। तो इसको एक दो मिनट तक ऐसे ही भुने कि हल्के से क्रिस्पी हो जाए। तो इसको हम ऐसे ही चलाते हुए एक दो मिनट तक भुनेंगे। ये देखिए हमारे ड्राई फ्रूट्स भुन चुके हैं। अब इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं और इसको हल्का सा ठंडा होने देते हैं। अब हम दो टेबलस्पून दूध लेंगे, इसमें मिल्क पाउडर भी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। गैस अभी ऑफ है, हमने ऑन नहीं की है गैस, तो पहले इसको हम मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद हम गैस को ऑन करेंगे। तो इसको अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लें कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। देखिए इस टाइप से इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे स्लो गैस पर पकाएंगे दो तीन मिनट तक कंटिन्यू चलाते हुए। तो इसे कंटिन्यू चलाते हुए पकाएं। दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे इलायची पाउडर और इसको मिक्स कर देंगे और इसको कंटिन्यू चलाते हुए भुनेंगे। तो इसको ऐसे ही कंटिन्यू चलाते रहें। इसको हमें रबड़ी जैसा गाढ़ा करना है, जैसी रबड़ी होती है। इसको चलाते हुए पकाते रहें और साइड से छुटाते रहें। जो कढ़ाई में साइड में चिपक रहा है इसको हम साथ के साथ छुटाते रहेंगे। ये देखिए ये गाढ़ा हो चुका है। हमें इसे और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ये ठंडा होने के बाद भी गाढ़ा हो जाएगा। तो इसको बस हम इतना ही गाढ़ा रखेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मेवे जो हमने काट के रखे हुए हैं। मेवे में हमने 10-15 काजू और 10-15 बादाम लिए हैं। अब इसको मिक्स कर देंगे और इसको हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। ये देखिए हमें इसको इतना ही गाढ़ा रखना है, इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो अब गैस को ऑफ कर देते हैं।
ये देखिए, हमारी स्टफिंग हल्की सी ठंडी हो चुकी है। ठंडी होने के बाद हल्की सी गाढ़ी हो गई है। ये देखिए, हमें इसको इतना ही रखना था, इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना था। ये बिल्कुल हमें सॉफ्ट चाहिए थी। ये देखिए कितनी सॉफ्ट है ये। नारियल भी हमारा हल्का सा ठंडा हो चुका है कि हम हाथ में ले सकें। अब हम दोनों हाथों में हल्का हल्का घी लगाएँगे और नारियल के लड्डू बनाना शुरू करेंगे। दोनों हाथों पर घी लगा लिया है। अब थोड़ा सा नारियल लें, इसको ऐसे बाइंड करें। बाइंड करने के बाद इसको हम ऐसे गोल गोल करेंगे जैसे हम आटे की लोई बनाते हैं और बीच में जगह बनाएँगे। इसके अंदर हम थोड़ी सी स्टफिंग रखेंगे। स्टफिंग को भी अच्छे से बाइंड कर लें। इसके बीच में रख के इसको हम चारों तरफ़ से कवर कर देंगे इस टाइप से और लड्डू की तरह इसको बाइंड करेंगे। ये देखिए इस टाइप से दबा दबा के और रोल कर देंगे इसको। अच्छे से शेप दे देंगे लड्डू की। ये देखिए हमारा लड्डू बन गया है। अब इसी टाइप से और लड्डू बनाएँगे हम। फिर से थोड़ा सा नारियल लें, उसको हाथों से बाइंड करें, बीच में स्पेस बनाएँ इस टाइप से। अब इसमें थोड़ी सी स्टफिंग रखें और इसको चारों तरफ़ से कवर कर दें। ये देखिए हल्की सी अगर जगह रह जाती है तो आप थोड़ा सा और नारियल ले लें और इसके ऊपर लगा के इसको लड्डू की तरह दबा दबा के अच्छे से रोल कर दें, लड्डू की शेप दे दें। ये देखिए इसी टाइप से अब हम सारे लड्डू बना लेंगे। ये हमारे लड्डू बनकर तैयार हैं। अब इसके ऊपर हम नारियल की कोटिंग करेंगे। ये हमने थोड़ा सा सूखा नारियल लिया है। अब एक एक लड्डू उठाएँ और लड्डू पर चारों तरफ़ से अच्छे से कोटिंग कर देंगे। देखिए इस टाइप से। और जो एक्स्ट्रा नारियल होगा उसको हम इसी में झाड़ देंगे। अब इसी टाइप से हम सारे लड्डुओं पर कोटिंग करेंगे। ये देखिए इन सब के ऊपर हम कोटिंग कर देते हैं। ये लड्डू खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं क्योंकि इसमें हमने चीनी और घी का यूज़ नहीं किया है, इसे कोई भी खा सकता है। ये हमने सब पर कोटिंग कर दी है और एक्स्ट्रा नारियल हमने इसी में झाड़ दिया है।
ये देखिए, सब लड्डू पर कोटिंग हो गई है। ये हमारे स्टफिंग वाले नारियल के लड्डू बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी है, क्योंकि इसमें हमने घी और चीनी का यूज़ नहीं किया है। जो लोग घी और चीनी नहीं खाते हैं वो इसे खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और इसे बनाना बहुत ही ईजी है। आप इसे ईज़िली अपने घर में बना सकते हैं। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये ज़रूर पसंद आएंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे कि आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you for watching my video. Bye bye.